तो आज मैं आपके साथ एक नेक्स्ट multibagger share लेके आया हूं, जो आप इसके अंदर momentum trading कर सकते हैं और कम समय में ज़्यादा पैसा बना सकते हैं। तो शेयर का नाम है REFEX INDUSTRIES और शेयर का भाव अभी चल रहा है 134 रुपये और इसने पिछले 5 साल के अंदर 606% की रिटर्न दी है, मतलब कि आपके पैसे को 6 गुना कर दिया है। ठीक है दोस्तों, और अब हम देख लेते हैं कुछ फंडामेंटल, कंपनी करती क्या है। इस वीडियो के अंदर हम फंडामेंटल और टेक्निकल दोनों देखेंगे कि आपको भी फ्रेश बाइंग करनी है या नहीं, वो भी देखेंगे, और कंपनी के फंडामेंटल कैसे हैं, उसकी ग्रोथ कैसी होगी या नहीं, सब कुछ इसके अंदर एनालिसिस करेंगे। REFEX INDUSTRIES करती क्या है company? Refex industry is engaged in the business of refilling of eco friendly refrigeration gas. जो ये क्या करती है, रीफिलिंग करती है, मतलब गैस भरती है। इको फ्रेंडली मतलब जो हार्मफुल नहीं होती इन्वायरमेंट के रिलेटेड, ठीक है, उन गैस को भरती है रेफ्रिजरेटर, क्योंकि रेफ्रिजरेटर के अंदर क्या होता था, क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस भरी जाती थी, ठीक है, वो क्या होता था, उससे इन्वायरमेंट को बहुत ज़्यादा नुकसान होता था। अब उसको हटा दिया गया है या दूसरी गैसेस भरने लग गए हैं। तो ये जो कंपनी है वो इको फ्रेंडली गैस भरती है रेफ्रिजरेशन के अंदर। The company is portfolio consist of trading and refilling of refrigerant gases भरती है। The company is also into the sale of electrical energy based on the generation of power and sale of solar accessories. तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को बनाने में डील करती है company, sale of electrical energy उसकी सेल करती है based on generation of power and sale of solar accessories. तो सोलर एसेसरीज को सेल करती है and job service related work etcetera. तो इस टाइप के काम, मतलब रिन्यूएबल एनर्जी पर काम करती है और इन्वायरमेंटल के उस पर काम, मतलब कि जो इको फ्रेंडली गैस है उसको भरती है। तो कंपनी काम अच्छा करती है, मोनोपोली है इसमें, इसकी गैसेस कोई और कंपनी मार्केट के अंदर नहीं भरने वाली है। ये है जो कंपनी वो लिस्टेड है मार्केट के अंदर, तो ज़्यादा कंपनी नहीं है। अब देख लेते हैं इसके मार्केट कैप की। मार्केट कैप है 283 करोड़ का, मतलब कि स्मॉल कैप कंपनी है। करंट प्राइस 135 का चल रहा है, 52 वीक हाई 169 का लगाया है इसने और 52 वीक लो 42 का लगाया है। स्टॉक का पी 6.91 का, स्टॉक का पी कम चल रहा है, मतलब मैं हमेशा शेयर ऐसे देता हूँ जो वैल्यूएशन के हिसाब से अच्छे हों, सस्ते हों। स्टॉक का पी 6.91 का है, वैल्यूएशन के हिसाब से काफ़ी सस्ता है, अभी उतना महंगा नहीं हुआ है शेयर। डिविडेंड यील्ड भी 0.74 के डिविडेंड यील्ड मान सकते हैं। डिविडेंड के मामले में कंपनी थोड़ी ठीक नहीं है, पर डिविडेंड से हमें कुछ लेना देना नहीं है।
मेन हमें मतलब है सिर्फ किससे कि कंपनी वैल्यूएशन के हिसाब से कैसी है, कंपनी की ग्रोथ है या नहीं, हमें मेन चीज़ सिर्फ वो देखनी है। और बुक वैल्यू है इसकी 66 की, करंट प्राइस है 135 का, 6 दूनी 12, मतलब कि 2.5 के आसपास चल रही है करंट प्राइस इसका बुक वैल्यू से, तो कोई ज़्यादा महंगी नहीं है। ROCE और ROE देख लेते हैं। ROCE शानदार है, 44 का है, रिटर्न ऑन इक्विटी 38 का है, बहुत ही शानदार है। और इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट में देख लेते हैं, intrinsic value current price less than the intrinsic value, सस्ती है कंपनी, रिटर्न FD से ज़्यादा देती है, डिविडेंड मैंने बता ही दिया था, डिविडेंड नहीं देती तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। एंट्री पॉइंट अच्छा है, कोई ASM और GSM list में भी नहीं है कंपनी। अब देख लेते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न इसका। शेयर होल्डिंग पैटर्न, प्रमोटर की होल्डिंग है 49.72%, जिसके अंदर प्लेजिंग है 0.71%। प्लेजिंग का मतलब होता है उधारी कितनी है कंपनी, मतलब शेयर उसने किसने उधार गिरवी रखे हुए हैं। ठीक है दोस्तों, शेयर होल्डिंग पैटर्न देख ले, शेयर होल्डिंग पैटर्न भी डिसेंट, ऐसी बात नहीं है। अब देख लेते हैं कंपनी की सेल्स और ग्रोथ। सेल्स 2018 में 77 करोड़ की थी, 2019 में 461 की होगी, 2020 में 661 की होगी, मार्च 2021 में 633 की होगी। थोड़ी सी गिरी है, फ्लैट परफॉर्मेंस है 2020-21 में, वैसे बढ़ती जा रही है। देखो आप एक्सपेंसेस 75,433, जैसे जैसे कंपनी की सेल होगी एक्सपेंसेस भी बढ़ेगा, एक्सपेंसेस बढ़ेंगे क्योंकि उसको एम्प्लॉय ज़्यादा रखने पड़ेंगे, हर चीज़ का है। ऑपरेटिंग कॉस्ट बढ़ेगी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखिए आप 68 का हो गया, ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ते मैनर में, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन शानदार है इसका, 11% का ऑपरेशन प्रॉफिट मार्जिन है इसका 2021 के अंदर, बड़ा शानदार है। और प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखिए आप 2, 29, 48, 58, 2021 में 58 का हो गया। नेट प्रॉफिट भी बढ़ के 41 का हो गया। तो बढ़ते मैनर में है हर चीज़ें, फंडामेंटल इसके बड़े शानदार हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न बड़ा डिसेंट है, सेल भी बढ़ रही है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी बढ़ रहा है। EPS देखो 0.45 था 2018 में, 15.6 हो गया 2019 में, 2020 में 15.78 हो गया, 19.49 हो गया 2021 में। तो फंडामेंटल बड़े शानदार है, वैल्यूएशन के हिसाब से अच्छी है कंपनी। PE मैंने अभी बताया था आपको, PE इसका P है कंपनी 6.91, वैल्यूएशन के हिसाब से काफ़ी सस्ती है कंपनी। और देखिए ये जो है बार्स के अंदर है, जो मैंने आपको डाटा बताया था वो सारा बार के अंदर है। देखो आप, मतलब बॉटम लाइन और टॉप लाइन कितनी ज़्यादा शानदार है कंपनी की। डिविडेंड भी दिया था इसने 2021 के अंदर 1 रुपये का। तो ये था इसका फंडामेंटल। अब हम इसका टेक्निकल चार्ट एनालिसिस पे आ जाते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि इसके अंदर अभी फ्रेश बाइंग है या नहीं, क्योंकि कंपनी अगर फंडामेंटल सही हो तो पर उसकी बाइंग तब करनी चाहिए जब वो चार्ट पे सही हो। उसमें बाइंग तो करनी है, पर ऐसा तो नहीं कि अनयूजुअल रनअप दे चुका है। हम वही चीज़ अब टेक्निकल चार्ट के अंदर देखेंगे। ठीक है दोस्तों, हेलो दोस्तों, तो ये है technical chart of REFEX industry. आप इसमें देख सकते होंगे जो REFEX industries है जो इस टाइम 135 के आसपास ट्रेड कर रहा है और इसका जो मेजर सपोर्ट है इस टाइम 132 का है और इसका जो फर्स्ट रेजिस्टेंस है वो 148 का है और जो सेकंड रेजिस्टेंस है वो 161 का है। अगर ये ऊपर की तरफ जाती है और 148 पर इसका फर्स्ट रेजिस्टेंस है उसको तोड़ते तो 161 तक ये आराम से चली जाएगी और इसके अल्टीमेट टारगेट 180 तक रहेंगे। और नीचे की तरफ है जो इसका मेजर सपोर्ट है 132, अगर ये तोड़ता है तो 105 है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये कंपनी कुछ नहीं है, ये सिर्फ इसकी रिट्रेसमेंट है। 50 से गई कंपनी 71, 125 तक गई, वहाँ से रिट्रेस करके 75 आई, 75 से भाग के गई कंपनी 161, वहाँ से रिट्रेस करके आ गई 132। तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है, ये सिर्फ रिट्रेसमेंट है। अब ये सिर्फ भागेगी, इसको आप CMP पर बाय करिए। और जो मैं टेक्निकल चार्ट के बेस पर आपको बाइंग देता हूँ वो momentum trading की होती हैं, जो कम समय में आपका ज़्यादा पैसा बना सकती हैं। तो आप यहाँ CMP पर बाय करिए और ऐसे ही टेक्निकल चार्ट एनालिसिस के लिए आप जुड़े रहिए चैनल से, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you दोस्तों। अच्छी खासी वॉल्यूम है इसके अंदर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप बेचिंत होकर CMP पर बाय करिए और इसको 15-20 दिन एक महीना होल्ड करिए आराम से, फिर देखना इसकी क्या रिटर्न मिलती है आपको। ओके दोस्तों, बाय बाय।